हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको Improper Integral में नेक्स्ट लेक्चर लेके आया हूं और इस लेक्चर में मैं बताऊंगा कि आखिर Comparison Test क्या होता है। देखिए, जब Comparison Test है तो स्वाभाविक है दो फंक्शन होंगे, एक फंक्शन की तो तुलना में नहीं कर सकता। तो कंपैरिजन तो समझ ही गए होंगे ना, किसी की कंपेयर करना। तो मैं यहाँ दो फंक्शन मानूंगा और वो दोनों फंक्शन बाउंडेड होने चाहिए और इंटीग्रेबल होने चाहिए, और फिर मैं उसमें कंपेयर करके बताऊंगा कि ये कन्वर्जेंट कब होता है और डाइवर्जेंट कब होता है। हाँ प्लीज इससे पहले फर्स्ट टू लेक्चर जरूर देखें, क्योंकि उसमें बताया गया है कि आखिर Improper Integral क्या होता है, उसके कौन-कौन से टाइप होते हैं, उन पर कौन-कौन से एग्जाम्पल अच्छे लगते हैं। तो चलिए, मैंने उसमें सारे एग्जाम्पल भी दिए थे और टाइप भी बताए हैं, तो प्लीज आप फर्स्ट टू लेक्चर जरूर देखें और फिर तीसरे लेक्चर को देखें। ये बीएससी पार्ट वन में भी टॉपिक आ गया इस साल, और ये बीएससी फाइनल रियल एनालिसिस में भी है, एमएससी प्रीवियस में भी है रियल एनालिसिस में, तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, और बीटेक में भी है ये इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में, तो ये कंपटीशन के तौर पर भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसीलिए मैं कोशिश करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको बताऊं। तो चलिए, हम बात कर रहे थे Comparison Test की। तो कंपैरिजन में हम दो टेस्ट लेंगे। <clears throat> मान लीजिए, let us consider two function fx and phi x which bounded and integrable in interval a और infinity। मैं कोई फंक्शन लूंगा, उसमें दो फंक्शन बनाऊंगा, लिमिट होगी ए से लेकर इंफिनिटी, फिर कंपेयर करके बताऊंगा कि ये कन्वर्जेंट कैसे होते हैं और डाइवर्जेंट कैसे होते हैं। ठीक है, तो चलिए मैंने एक इंटीग्रल ले लिया, ये ए से लेकर इंफिनिटी, और इसमें दो फंक्शन ले लिए मैंने, फाई एक्स और एफ एक्स। ये वैसे एक ही फंक्शन होगा, मैं ऐसे लिख रहा हूं इसे जी एक्स डी एक्स। अब इसमें से मैं दो फंक्शन सेट करूंगा ए से लेकर इंफिनिटी, और मैं लिखूंगा फाई एक्स और एफ एक्स डी एक्स। आइए अब ये दो फंक्शन बना लिए, अब इनमें हम कंपैरिजन करेंगे। तो फर्स्ट, if यदि ये phi x is less than and equal f x हो, कहां, जब x is greater than and equal a हो, इस कंडीशन पर डिपेंड करें, एफ एक्स बड़ा हो फाई एक्स से या बराबर हो, और लिमिट ए से लेकर इंफिनिटी रखूं एफ एक्स डी एक्स, ये कन्वर्जेंट आए, क्या आ जाए, कन्वर्जेंट, तब हम कहेंगे By comparison test a से लेकर infinity phi x dx is also convergent, that is ये कन्वर्जेंट होगा, ये कन्वर्जेंट तो मैं लिख सकता हूं ए से लेकर infinity g x d x is convergent. ठीक है, ये क्वेश्चन किसका बन जाएगा, कन्वर्जेंट का। अब डाइवर्जेंट पे आती है, फिर समझ लो फंक्शन दो बनाएंगे, मैं बताऊंगा कैसे बनाते हैं, कंपेयर करेंगे, अगर ये बड़ा है और कन्वर्जेंट है तो कंपैरिजन द्वारा ये टोटल फंक्शन कन्वर्जेंट का कहलाएगा। दूसरी शर्त यहां लिख रहा हूं, if phi x is greater than and equal f x, अब कि ये बड़ा हो कब, जहां पर x greater than and equal e। बेटा ये जो है इस पर डिपेंड करता है, इसको देखते हैं, ठीक है। तब ये बड़ा हो एंड लिमिट a से लेकर infinity f x d x is divergent, divergent हो तब then by comparison test, comparison test से हम लिख सकते हैं a से लेकर infinity phi x d x is also divergent. अब यह देखो ये छोटा है और डाइवर्जेंट है, तब कंपैरिजन से ये फंक्शन टोटल क्या कहलाएगा, डाइवर्जेंट। हम ऐसे भी लिख सकते हैं this implies, ये किससे बने, सब इसी से बने, ए से लेकर infinity g x d x is divergent. तो हमने क्या सीखा यहां, इसमें भी दो कंडीशन बन गई, फंक्शन को फाई एक्स और एफ एक्स लिखेंगे, सेट कर लेंगे क्योंकि फंक्शन तो एक ही होगा, उसमें से अलग अलग। अगर ये एफ एक्स बड़ा है और कन्वर्जेंट है तो टोटल क्वेश्चन कन्वर्जेंट का कहलाएगा। यदि ये छोटा है, यहां छोटा है और डाइवर्जेंट है तो टोटल का क्वेश्चन ये डाइवर्जेंट का कहलाएगा। अब ये कन्वर्जेंट के लिए एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, वो देखना है जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, लगभग हर साल एग्जाम में आता है। चलिए उसके लिए मैं एक आर्टिकल लिख रहा हूं, test the convergence of limit a से लेकर इंफिनिटी वन अपॉन एक्स की पावर एन डी एक्स। इसको देखते हैं और इससे फिर हम आगे जाके डायरेक्ट इस एन की डिपेंड पर कर देंगे कि ये कन्वर्जेंट है और डाइवर्जेंट है। मैं यही दिखाता हूं, इज कन्वर्जेंट होगा कब, जब n is greater than one हो, इज डाइवर्जेंट होगा जब n is less than and equal one हो। तो चलिए इसे मैं प्रूफ करके दिखाता हूं। अगर ये वास्तव में सत्य निकल आया तो एक तो मेरा आर्टिकल प्रूफ हो गया और इन क्वेश्चनों में यूज होगा। ठीक है, प्रूफ।
मान लीजिए epsilon tends to infinite, a से लेकर एप्साइनल, ठीक है, ये फर्स्ट रूल में बताए हैं कि यह एप्साइनल मानते हैं, और ये x की power minus n d x, integration minus n plus one upon minus n plus one और a से लेकर इंफिनिटी एप्साइनल रखिए। यहां एप्साइनल रखेंगे तो एप्साइनल की पावर ऐसे लिखे देता हूं मेरे बच्चों, ऐसे माइनस ए रखेंगे तो ए की पावर भी मैं ऐसे लिखे देता हूं अपॉन वन माइनस एन। ये क्वेश्चन आ गया जबकि एप्साइनल टेंड्स टू इंफिनिटी रखना है। अब n पर डिपेंड कर रहा है, ये किस पर डिपेंड कर रहा है, n पर। तो देखिए मैं n की वैल्यू एक से ज्यादा रखता हूं, कितनी रखता हूं, ज्यादा, मानो दो रख लीजिए, ठीक है ना, दो रख लेते हैं। तो यहां दो रखेंगे, n की वैल्यू एक से ज्यादा, दो रखेंगे तो कितनी बचेगी n की वैल्यू, बोलिए, दो रखने पर माइनस की एक, ठीक है, दो रखने पर माइनस ए की power one minus n upon one minus n. तुम्हें पता है इसे मैं कैसे लिख सकता हूं, ऐसे भी लिख सकता हूं one upon epsilon minus a की पावर वन माइनस एन, और इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं ऐसे। अब एक बात बताइए, आप यहां इंफिनिटी रखेंगे तो वन अपॉन इंफिनिटी की वैल्यू जीरो हो गई, तो सिर्फ क्या बचा, ये बचा माइनस ए की power one minus n upon one minus n. कहने का मतलब ये फाइनाइट आ गया, क्या आ गया, फाइनाइट। और फाइनाइट पर मैंने फर्स्ट लेक्चर में ही बताया था कन्वर्जेंट होता है। तो मैंने n की वैल्यू जब एक से ज्यादा रखी तो ये वैल्यू कितनी आई, फाइनाइट, और फाइनाइट पर कन्वर्जेंट, तो मैं लिख सकता हूं यहां फाइनाइट, और फाइनाइट पर क्या लिखोगे, कन्वर्जेंट। अब हम रखते हैं n की वैल्यू एक से कम, ज्यादा तो रख के दिखा दी मैंने, कितनी रख के दिखाई थी, n इक्वल टू टू। अब एक से कम आधी रख दूं, कितनी रख दूं, आधी। अगर आधी रख देंगे यहां तो अंडर रूट n बचेगा, यहां रख के देख लीजिए आधी, तो एप्साइनल टेंड्स टू इंफिनिटी आधी रखेंगे तो यहां बचेगा एप्साइनल की पावर हाफ माइनस ए की power one minus n upon one minus n. ये लिमिट रखेंगे तो टोटल इनफाइनाइट माइनस ए की power one minus n upon one minus n, total क्या हुआ, इनफाइनाइट। और इनफाइनाइट में बताया था मैंने डाइवर्जेंट, क्या बताया था, डाइवर्जेंट, तो ये डाइवर्जेंट हो गया। अब डाइवर्जेंट इनफाइनाइट पे n इक्वल ये लेस देन वन पे हुआ, n is greater than one पर फाइनाइट हुआ, n इक्वल वन पर देखना है। तो चलिए अब देखते हैं n इक्वल टू वन, तो यही रखे देते हैं डायरेक्ट a से लेकर इंफिनिटी वन अपॉन एक्स और dx, log x ए से लेकर infinity log infinity minus log a, ये infinite minus log a total infinite. तो हमने क्या सीखा, n इक्वल टू वन रखूं या n की वैल्यू एक से छोटी रखूं। ये मैं यहां दिखा देता हूं n is less than one, और यहां दिखा देता हूं n is greater than one, यहां लिखे देता हूं n is greater than one। तो n is greater than one पर तो इसकी वैल्यू फाइनाइट आई, जिसे हम कन्वर्जेंट कहते हैं, तो ये बात सही निकली। n is less than one पर और n इक्वल वन पर इनफाइनाइट आया, और इनफाइनाइट पर मैंने डाइवर्जेंट बताया था, तो ये बात भी सही निकली। N is less than n equal one पर क्या है, डाइवर्जेंट। इट फॉलो दैट, मैं यहां दोबारा लिखे देता हूं, लिमिट a से लेकर इंफिनिटी वन अपॉन एक्स की power n dx is convergent होगा जब n is greater than one, is divergent होगा n is less than and equal one. चलिए तो मैं अब इस पर इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल लिख रहा हूं। पहला क्वेश्चन देखिए, मान लीजिए लिमिट जीरो से लेकर इंफिनिटी और ये है cos m x upon x square plus a square d x. ये मुझे दिखाना है कि कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है। तो ये एक ही फंक्शन है, इसमें से मैं दो फंक्शन कैसे बनाता हूं वो देखते हैं। हम एक बात जानते हैं, we have cos mx is less than and equal one, ये होता है। यहाँ साइन हो या cos हो, दोनों की वैल्यू एक से कम या एक के बराबर होती है। इसमें मैं डिवाइड कर रहा हूं cos mx upon x square plus a square, यहां भी करनी होगी। इसको मैं कह रहा हूं फाइव एक्स, इसको कह रहा हूं मैं एफ एक्स। इसका मतलब एफ एक्स इक्वल टू आया और फाइव एक्स इक्वल टू आया। अब हमने ये तो मिल गया मुझे लेस देन है, अभी बताया था मैंने लेस देन है। अब देखते हैं कि ये कन्वर्जेंट है या नहीं। अभी एक ही प्रॉपर्टी मिल गई। एंड अब मुझे ये देखना है जीरो से infinity f x d x निकालिए, जीरो से infinity x square plus a square d x कितना हुआ, tan inverse x upon a और जीरो से इंफिनिटी। इसका बेटा इंटीग्रेशन कर लिमिट चढ़ाएंगे तो यहां tan inverse infinite minus tan inverse zero, pi by two minus zero सिर्फ और सिर्फ, और ये क्या है फाइनाइट। जब फाइनाइट है तो इसका मतलब ये कन्वर्जेंट निकला। क्या निकला, कन्वर्जेंट। तो मैं लिख सकता हूं जीरो से infinity f x d x is कन्वर्जेंट। जब कन्वर्जेंट आ गया तब हम then by comparison test, comparison test से मैं लिख सकता हूं लिमिट ए से लेकर, ए नहीं है जीरो से लेकर infinity phi x d x is also convergent. ये कन्वर्जेंट हो गया। अब लिख सकता हूं this implies, ये टोटल फंक्शन यही होता है, जब f x convergent phi x convergent, इसका मतलब ये टोटल कन्वर्जेंट। तो जीरो से लेकर infinity cos m x upon x square plus a square d x is convergent. अब मैं तुम्हें एक नई बात बताऊं, सेम प्रॉब्लम आप अपने घर करना, लिमिट जीरो से infinity cos x upon x square plus one d x. ठीक है, एक और लेते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर टू। मैं ले रहा हूं जीरो से infinity sine square x upon x square d x. देखते हैं ये कन्वर्जेंट है या नहीं है। फिर यही कहानी इसी की तरह we have sine x is less than and equal one, दोनों ओर का स्क्वायर करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इधर तो इधर तो वन ही रहेगा। दोनों ओर एक्स स्क्वायर की डिवाइड कर दीजिए, sine square x upon x square is less than and equal, ये फाइव एक्स हो गया is less than and equal, ये एफ एक्स हो गया। तो एफ एक्स इक्वल टू क्या हुआ, one upon x square, phi x equal to हुआ sine square x upon x square. तो पहले मैं ये देखूंगा एफ एक्स, एक तो मुझे ये शर्त मिल गई कि ये बड़ा है, अभी ये कन्वर्जेंट और आ जाए तो ये क्वेश्चन भी कन्वर्जेंट का निकलेगा। तो इसके लिए मैं लिख रहा हूं लिमिट जीरो से इंफिनिटी एफ एक्स और डी एक्स, तो जीरो से infinity one upon x square d x. अब देखिए मैं इसे डायरेक्ट लिख रहा हूं इज कन्वर्जेंट, चूंकि n is greater than one है या टू है, तब बाई Comparison Test से मैं दावे के साथ कहूंगा जीरो से infinity phi x d x is convergent, या जीरो से इंफिनिटी फाई और एफ एक्स टोटल क्या है ये sine square x upon x square d x is convergent. अब सेकंड टाइप के क्वेश्चन लेते हैं, इसी में अभी कंपैरिजन में ही लेंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखिए, ये हर राइटर की बुक में मिलेगा और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस समय ये क्वेश्चन जीरो से इंफिनिटी पर इम्पॉसिबल है, कंपैरिजन से नहीं होगा। तो इसे कंपैरिजन में बनाने के लिए मुझे यह फाइनाइट बनाना होगा, और क्वेश्चन हो जाएंगे जीरो से, लेकिन ये नहीं हो रहा, तो इसे मैं कैसे लिख सकता हूं वो देखना है। तो इसे मैं लिख सकता हूं इसी क्वेश्चन को, ये जीरो से infinity लिमिट जीरो से वन e की power minus x square d x plus one से लेकर इन्फिनिटी e की power minus x square d x. इसका जो ये फर्स्ट पार्ट है इसे देखिए, e की पावर x बाउंडेड होता है, ये बाउंडेड होता है, इसकी दो और तीन के बीच में वैल्यू होती है। वैसे जीरो रखोगे तो यहाँ वन हो जाएगा, वन रखोगे खोलोगे तो वैल्यू निकल के आएगी फाइनाइट, और लिमिट भी फाइनाइट है, रखने के बाद फंक्शन भी ये बाउंडेड हो रहा है, इसका मतलब ये improper Integral है और Improper Integral कन्वर्जेंट होते हैं। ठीक है, तो मैं लिख रहा हूं ये फर्स्ट और ये second. Take first zero to one is proper integral. अब आप कहेंगे प्रॉपर इंटीग्रल, तो फर्स्ट लेक्चर में सबसे पहले मैंने प्रॉपर इंटीग्रल की डेफिनेशन, लिमिट और उस पर एग्जाम्पल दिए हैं। ठीक है, इसीलिए जीरो से वन e की power minus x square d x is convergent. ये तो कन्वर्जेंट रहा। अब बात इसकी रही, आ गया वन। अब इसे कैसे सॉल्व करेंगे, टेकिंग सेकंड, वन से लेकर इन्फिनिटी e की power minus x square d x. अब ये सिंगल फंक्शन है तो इसे मैं डबल फंक्शन कैसे बनाऊं, तो वो मानना पड़ेगा, है तो है नहीं इसमें। जैसे मैं कह रहा हूं लेट ये एफ एक्स की जगह पर फाई एक्स पूरा जी एक्स है, ये क्या है पूरा जी एक्स। अब मैं इसमें से ऐसे लिख सकता हूं, एक बात बताना, e की power minus x square is less than and equal e की power minus x square into two x. Two x की मल्टीप्लाई क्यों करिए पता है, इसका इंटीग्रेशन पॉसिबल बन जाए और शर्त भी बन गई। ये कब है, जब ये शर्त होती है जहां पर x is greater than and equal zero. आप जीरो रख लें, जीरो से बड़ी रखें वैल्यू, एक दो तीन जितनी भी रखेंगे इधर ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ टू एक्स है और यहाँ कम है। ठीक है, एक रखने पे तो एक एक बन रहे हैं, दो रखो, तीन रखो, चार रखो, कुछ भी रखो। तो ये मैंने अपनी तरफ से मल्टीप्लाई करी है फंक्शन सेट करने के लिए। ये बन गया five x is less than and equal f x. एक शर्त तो मुझे ये मिल गई, और देखो यहाँ एफ एक्स इक्वल क्या है, ये लिख देता हूं, e की power minus x square into two x और फाइव एक्स इक्वल टू क्या है, केवल e की पावर माइनस एक्स स्क्वायर। अब देखता हूं ये कन्वर्जेंट है या नहीं है। लिमिट कितनी है इसमें, वन से इंफिनिटी, लिमिट वन से लेकर infinity f x d x. देखिए वन से लेकर इन्फिनिटी एफ एक्स की वैल्यू रख दीजिए, कितनी है, e की power minus x square two x और डी एक्स। इंटीग्रेशन पॉसिबल, इसे टी मानूं तो ये डी टी है और लिमिट पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो इसका इंटीग्रेशन हो गया e की पावर माइनस टी, और ये वन से लेकर इन्फिनिटी। अगर यहां इन्फिनिटी रखते हो तो माइनस के इन्फिनिटी, वन रखते हो तो e की पावर माइनस वन। E की पावर माइनस इन्फिनिटी की वैल्यू जीरो होती है, तो zero minus one upon e, अर्थात ये क्या आ गया, फाइनाइट। मैंने बताया था अनंत को छोड़कर कुछ भी लिखा हो वो सब फाइनाइट होता है। जैसे e की वैल्यू होती है टू और थ्री के बीच में तो फाइनाइट ही आंसर आएगा डिवाइड करने पर, और फाइनाइट है तो ये क्या है, कन्वर्जेंट। तब हम लिखेंगे वन से लेकर infinity f x d x is convergent. तब लिखेंगे then by comparison test limit one से लेकर infinity phi x d x is also convergent. अब कन्वर्जेंट है तो टोटल फंक्शन एक जगह लिख सकते हैं, देयरफॉर कितना था, ये भी कन्वर्जेंट आया, ठीक है। और ये मैंने कन्वर्जेंट जी एक्स लिखे देता हूं, वन से लेकर infinity g x d x is convergent. अब मेरी तरफ देखो, ये प्रॉपर इंटीग्रल से कन्वर्जेंट, ये मैंने निकाला कंपैरिजन से कन्वर्जेंट, दोनों कन्वर्जेंट, it follow that ये क्वेश्चन कन्वर्जेंट का हुआ। This implies zero से लेकर इन्फिनिटी ई की power minus x square d x is convergent. तो ये किताबों में अलग अलग तरीका से दे रखा होता है उल्टा सीधा, मैंने बहुत इजी तरीका निकाला है और ये हर राइटर की बुक में मिलेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और हाँ, मैंने Integral Calculus में सारी वीडियो अपलोड की हुई है, प्लेलिस्ट में आप जाकर देखेंगे, जैसे रेक्टिफिकेशन है, volume and revolution of surface वाला है, बीटा एंड गामा फंक्शन है, multiple integral, triple integral, double integral, Dirichlet, और कैलकुलस में जो फर्स्ट बुक है उसमें भी मैंने सारी वीडियो डाली है। प्लीज आप प्लेलिस्ट के द्वारा आप देखेंगे तो आपका पूरे टॉपिक होते चले जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक और क्वेश्चन थ्री के बाद क्वेश्चन नंबर फोर देखिए। <clears throat> लिमिट जीरो से लेकर infinity one upon x square under root में one plus x square d x. अब इसे मैं कैसे निकालूं अलग अलग? लिमिट जीरो से दे रखी है, जीरो से नहीं ए से, ए से, ए लिखो बेटा। चलिए ना मुझे ये पता है जी एक्स इक्वल टू क्या है, one upon x square under root one plus x square. अब मुझे यहां से डिग्री निकालनी होंगी। देखो ये तो दो डिग्री है और ये बाहर निकालूं इसे, क्या करूं, बाहर तो एक्स ही निकल के आएगा, केवल क्या निकल के आएगा, एक्स। तो एक्स और ये एक्स तो एक्स क्यू हो गया, क्या हो गया, एक्स क्यू हो गया। तो मैं यहां less than and equal x cube one upon, कब, जब x is greater than and equal a. आप रख के देख लेना, यहाँ ए क्यू आएगा, यहाँ ए क्यू से वन और ज्यादा है, नीचे जितना ज्यादा होता है वैल्यू उतनी ही ये छोटी हो जाती है, तो ये इस पर डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए तो मैं लिख रहा हूं अब ये phi x is less than and equal f x. अब लिमिट ए से लेकर infinity F x d x, अर्थात ए से लेकर infinity one upon x cube d x. यहाँ कितना है एन इक्वल थ्री, एक से ज्यादा है तो कन्वर्जेंट का हुआ, इसीलिए तो वो आर्टिकल प्रूफ किया है। तो n is greater than one, इसीलिए कन्वर्जेंट। तो आप लिखेंगे by comparison test limit a से लेकर infinity five x d x is also convergent. तब ए से लेकर इंफिनिटी पूरा सवाल दोनों क्या बने, जी एक्स बने, पर मैं जी एक्स अब नहीं लिख रहा, एक बार आपको समझा दिया। One plus x square d x is convergent. ठीक है, क्वेश्चन फोर के बाद क्वेश्चन नंबर फाइव, लिमिट जीरो से लेकर infinity d x upon x under root one plus x square d x. ठीक है, तो इसमें से मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं one upon x under root में वन प्लस एक्स स्क्वायर। यहां से आप डिग्री निकालिए तो एक ही निकलेगी एक्स बाहर, एक्स ये रही तो एक्स स्क्वायर, तो ये less than and equal one upon x square. कब? जब x is greater than and equal zero हो। जीरो तो बड़ी वैल्यू रख लेते हैं, मानो एक ही रख लेते हैं, बस चेक करते हैं ना बड़ा है कि गलत है। एक रखोगे एक और एक कितना है ये दो, तो ये एक और एक दो, one upon under root two. One upon under root two की वैल्यू एक से कम होगी, क्योंकि अंडर रूट टू का मान एक से ज्यादा होता है, डिवाइड करूंगा वन में तो एक से कम, और यहाँ एक रखोगे तो एक, तो इसका मतलब ये छोटा है और ये बड़ा है। तो मैं लिख सकता हूं f x is less than and equal g x. Five x से पढ़ा रहा हूं आपको, तो five x is less than and equal f x. अब एफ एक्स इक्वल टू क्या है यहां पर, वन अपॉन एक्स स्क्वायर, और फाइव एक्स इक्वल टू क्या है यहां पर, one upon x under root one plus x square. अब लिमिट लगाइए जीरो से infinity one upon x square d x is convergent, क्योंकि n is greater than one है, तो बाई कंपैरिजन टेस्ट जीरो से infinity five x d x is convergent. तो इसका मतलब ये क्वेश्चन किसका रहा, कन्वर्जेंट का। एक और क्वेश्चन लेते हैं ऐसा ही, क्वेश्चन नंबर सिक्स, लिमिट ए से लेकर infinity one upon x square under root में, चलो ऐसा लेते हैं और सेट बिल्कुल ही अंदर कर देता हूं, minus x plus one d x. अब ये टोटल फंक्शन एक ही तो बना। चलिए मैं एक बात बताइए, इसको भी मैं ऐसे ही कर रहा हूं, x square minus x plus one, इससे हाईएस्ट डिग्री सिर्फ एक्स निकलेगी, क्या निकलेगी, एक्स। तो मैं देखता हूं ये बड़ा बनता है नहीं, मैंने लिख ही दिया है साइन ये ऐसे। अब मैं x की वैल्यू यहाँ a दे रखी है, a से बड़ी या a के बराबर, तो मैं बड़ी का मतलब एक दो कुछ भी रख लूं, जैसे दो रख लेते हैं, चलो कितनी भी हो, अगर दो रखूं तो दो दूनी चार और एक पांच, पांच में तो दो गए तो तीन, सपोज करो यहाँ अंडर रूट थ्री।
यहां रखेंगे तो एक बटे दो, दो ही तो रखवा रहे थे, तो इसका मतलब है ये आधा और ये आधे से कम निकलेगा। अंडर रूट तीन की वैल्यू जानते हो और उसकी डिवाइड करें तो आधे से भी कम आएगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये रहा phi x is greater than and equal f x. अब ये मुझे आधी प्रॉपर्टी डाइवर्जेंट की दिख रही है क्योंकि ये बड़ा है। अब ये देखते हैं कि डाइवर्जेंट बनता है या नहीं। तो एफ एक्स इक्वल टू क्या है यहां पर, one upon x, limit a से लेकर infinity one upon d x is divergent क्योंकि एन इक्वल टू यहाँ वन है। समझ गए आर्टिकल से, एन इक्वल टू वन। तो आप लिखेंगे बाई Comparison Test, ये सब लिख लेना, ए से लेकर infinity one upon x square minus x plus one d x is divergent, ठीक है। तो मैं अब आपके लिए एक दो क्वेश्चन और लिख रहा हूं, अब आप घर करना। पहला क्वेश्चन लिया है मैंने ए से लेकर infinity one upon x square under root में one upon plus x square d x. Same ये क्वेश्चन और अगला क्वेश्चन है, ये ये दिखाई दे रहा हो तो यहाँ क्या है, एक्स स्क्वायर है, बस अपने आप करना है। दूसरा एक और क्वेश्चन साइन का नहीं लिखा, चलो साइन का लिखे देता हूं। जीरो से लेकर infinity sine m x upon x square plus a square d x. मैंने सिर्फ यहां साइन की जगह पर कॉस लिखा था, वही आंसर है जो कॉस का है वही इसका है। यहां मैं वन वन करे देता हूं, एक और जीरो से इन्फिनिटी साइन एक्स अपॉन केवल एक्स स्क्वायर प्लस वन। एक और लेते हैं जीरो से infinity sine x upon x square d x. तो ये साइन का या कॉस का मैंने किया है, ठीक है। Sine x is less than and equal one, ये भी कन्वर्जेंट होगा, ये कन्वर्जेंट, ये भी कन्वर्जेंट। तो मैंने लगभग आपको सभी क्वेश्चन करा दिए। अब मैं अगला टेस्ट लाऊंगा म्यू टेस्ट, एबल टेस्ट और डिरिचलेट टेस्ट नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक आप इसे देख।